कल रायपुर में था और आज वापसी करता हुआ, और बारिश क्या हुई जैसे लगा कि पूरी आफत बरस रही थी दिल्ली में। कल 6 बजे के आसपास, 6:15 फंसे थे आप भी यहीं फंसे? वो आपका तो यही है कि रोज आते हैं आप, इसीलिए मैं कहता हूं रोज ना आया करिए। और आफत बरसी, और सिर्फ दिल्ली में नहीं, आसपास के प्रदेशों में भी लगातार और घनघोर बारिश हुई। क्यों हो रही है इस तरह का मौसम, क्यों बदल रहा है, और ये जो ट्रेंड है ये किस बात की तरफ इंगित कर रहा है, पर्यावरण के तमाम सारे सवाल, तमाम सारे बिंदु जिन पे आज हम बात करेंगे, लेकिन जिस पर बहुत प्रमुखता के साथ मैं बात करना चाहता हूं आज, और वो बहुत संवेदनशील मुद्दा है। एक जगह है खोड़ा, जहां मां और बेटे दोनों की मौत हुई। 3 साल का बेटा, 23 साल की मां लौट रहे थे, बारिश हो रही थी, बच्चे का पैर फिसल गया, बच्चा नाले में गिर गया, और मां तो फिर मां ही होती है, मां भी नाले में कूद गई। वैसे तो कहेंगे, कंपेयर करेंगे तो कहेंगे ये घटना कोई बहुत ऐसी घटना नहीं है जिसको कि जिक्र किया जाए, लेकिन घटना दिल्ली की है और कई संदर्भ और कई पॉइंट्स जो है इसकी तरफ इशारा करती है, और इशारा इस तरफ करती है कि अभी तक मैं जब अक्सर ये बात कहता हूं तो ये कहता हूं कि 27 साल की अपने इस पेशे में जिसमें मैं काम करता हूं या नौकरी करता हूं, जो भी कहना चाहें, क्योंकि आज तो नौकरी ज्यादा हो रही है, काम तो कम हो रहा है। लोग अक्सर ये बात कहते हैं कि पुलिस इस बात के लिए पल्ला झाड़ लेती है कि ये मेरे थाने में नहीं था, ये तेरे थाने में लाश मिली है। होता रहा ना, और एफआईआर नहीं लिखी जाएगी। आज दिल्ली की नाले की कहानी मैं आपको सुनाता हूं, कहानी सुन लीजिएगा, बाकी आप सारे लोग सारी चीजों से वाकिफ हैं। अगर बात ना करूं और बात में शरीक ना करूं या मैं ना शरीक हूं बात में, तो मानिएगा बात पूरी कंप्लीट है, इसमें कहीं कोई अधूरी बात नहीं। जोड़ना चाहेंगे आवाज तो जोड़ लीजिएगा। मैंने अपने पत्रकारिता के जीवन में यह बहुत आम देखा है कि लाश जो है किसी फलां व्यक्ति की इस थाने में इस जगह पे मिली, और बाज दफा तो यह भी कहा गया कि सर जो था वो फला थाने की तरफ था, पैर फला थाने की तरफ था, लिहाजा एफआईआर कौन लिखेगा, इसके लिए ऑर्डर्स देने पड़े। हमारा ये जीवन है, लेकिन दिल्ली के जो नाले की कहानी है वो ये है कि वहां इस बात को लेकर बात हुई कि 1350 मीटर लंबा वो नाला है, 1000 मीटर अनकवर्ड है, 350 मीटर कवर्ड है। 350 मीटर में जो कंक्रीट की चीज है उसमें वो डीडीए, क्योंकि मल्टी एजेंसीज हैं। यहां दिल्ली की कहानी में सबसे एक रोचक बात यह है कि यहां पे एक एमसीडी भी है, डीडीए भी है और मल्टी एजेंसीज हैं। तो लिहाजा जिम्मेदारी किसकी है थोपना आसान हो जाता है कि मेरी नहीं एमसीडी की है, एमसीडी कहते हैं मेरी नहीं डीडीए की है, और यह बहुत आसान बन जाता है काम। अब सवाल यहीं से उठता है, मां बेटे दोनों लोग नाले में बह गए, 300-400 मीटर के बाद उनकी लाश मिली। और एक चीज और दिल्ली में हमेशा जिसकी चर्चा होती रहती है वो ये कि गाद निकाली जा रही है, डीसिल्टिंग का काम दिल्ली में चलता रहता है, साल भर चलता रहता है। कोई किसी से जवाब नहीं मांगता कि कितनी गाद निकाली गई, डीसिल्टिंग हुई तो कितनी हुई, लेकिन लगातार ये काम चलता रहता है, लगातार चलता रहता है। बड़े महत्वपूर्ण सवाल हैं। और कल की जो बारिश थी, जिसको मैं कह रहा था कि वो आफत बरस रही थी, क्या था? 11 मौतें दिल्ली एनसीआर में जो नोटेड हैं वो ये है, 11 मौतें, 11 मौतें हैं जो हुई। और वो 11 मौतें इस बात का इशारा है कि कहीं करंट से है, दीवार गिरने से है, और कहीं नाले में मां और बेटे के डूब जाने से है। और ये कहानी कहीं बहुत दूर की नहीं है, राजधानी दिल्ली की है। इसी पे बात करनी है।
अरे कल मैं भी गिर गया था,
हाँ जी, क्या हुआ?
कल मैं भी गिर गया था, ढक्कन खुला हुआ था गटर का, वहाँ पानी जहाँ बहुत बारिश हो रही थी, मैं निकला जैसे ही, मैं तो बच गया, फिर मैं गया, देखिए पट्टी बांध के
कहां? ढक्कन खुला हुआ था। बस अब ये तय करिए, पहले ये पता करिए कि ढक्कन जो था वो था किसका, ढक्कन कौन ले गया, डीडीए ले गया या एमसीडी ले गई है?
वो कह रहे चोरी हो गया, मोदी जी ने बेरोजगारी बढ़ा।
चोरी हो गया। तो एक सेक्शन और है जी, एक सेक्शन और है दिल्ली में जो चोरी हो जाता है और चोरी हो गया। जी जी आदर्श जी बैठिए जी। अब इस पूरे मसले को जोड़ना है आपसे कि ये तमाम सारे वो लोग जो दिल्ली में यहाँ पर शरीक रहते हैं उनको बातचीत का सिलसिला हम जोड़ते हैं। पवन शर्मा जी आम आदमी पार्टी का पक्ष रखने के लिए, अजय सहरावत साहब बीजेपी का पक्ष रखने के लिए कुछ देर में मौजूद रहेंगे, आदर्श शास्त्री जी कांग्रेस का पक्ष रखने के लिए मौजूद हैं, अशोक यादव जी समाजवादी पार्टी का, नीति शर्मा जी राजनीतिक विश्लेषक, विक्रांत तोंगड़ साहब पर्यावरणविद हैं, आते होंगे, और ऑटो वाले, नवल वाले bhaiya ji, बहुत बहुत शुक्रिया। नाले पे किसकी जिम्मेदारी है? नाला खुद जिम्मेदार है, डुबो देता है। वैसे डूबने के लिए तो पानी काफी है, लेकिन नाला खुद डुबो देता है, ऐसा कहेंगे आप?
देखिए प्रतीक जी, बहुत समय हो गया अपनों को हमको खोते हुए, लेकिन अगर आम आदमी कोई सोचे तो ये सोचता है कि किसी की जिम्मेदारी हो लेकिन जिम्मेदारी फिक्स होनी चाहिए। लेकिन जब कोई घटना हो जाती है तो ये देखा गया है कि एक दूसरे ऊपर राजनीति करने लग जाते हैं। जब बात राजेंद्र नगर की आती है, जब सरकार सवाल पूछती है अधिकारियों से, दिल्ली के यूडी मिनिस्टर सवाल पूछते हैं कि आपने पेपरों में तो कह दिया कि 100% डिसिल्टिंग हो गई, लेकिन मंत्री कहते हैं कि मेरे साथ चलो, लेकिन अधिकारी वहां उनके साथ जाने से मना कर देते हैं। जब बात अकाउंटेबिलिटी की आती है कि एलजी साहब के पास सारे अधिकारियों अकाउंटेबिलिटी है, क्योंकि दिल्ली में जो आदेश आया भारतीय जनता पार्टी का, केंद्र सरकार का आदेश जो आया, उसके बाद सारे अधिकारी दिल्ली सरकार को रिपोर्ट नहीं करते, वो एलजी साहब को रिपोर्ट करते हैं। जब मंत्री गुहार लगाते हैं कि मेरे साथ चलो एरिया में देखने के लिए, आरडब्ल्यू के लोग शिकायत कर रहे हैं मुझसे, वीडियो दिखाते हैं, विनती करते हैं, लेकिन अधिकारी मना कर देते हैं। उनकी अकाउंटेबिलिटी कब फिक्स होगी, कब तक डिबेट करते रहेंगे?
बिल्कुल बैठो, रुको रुको, बहस नहीं, बिल्कुल बहस, चुपचाप बैठो, चुपचाप बैठो, बहस बिल्कुल नहीं। बहुत सारी बातें होती दिमाग में। कोण का एक चौथा कोण बताना भूल गया था मैं, माफी चाहता हूं आपसे, कुछ हल्ला होने लगा था इसलिए दिमाग थोड़ा सा लेफ्ट राइट चला गया, खुले में करता हूं शो तो इसलिए। चौथा कोण यह है कि आज हाईकोर्ट ने एक टिप्पणी करी कि जो फ्री में रेवड़ियां बांट रहे हैं, तनख्वाह देने के लिए पैसे नहीं है आपके पास, कर्मचारियों को टैक्स का पैसा आ नहीं रहा है, तो कहां से काम होगा, कहां डिसिल्टिंग होगी, कहां पे जवाबदेही बनेगी? वेतन देने के लिए कर्मचारियों को वेतन देने की बात कह रहा हूं मैं, वेतन देने के लिए आपके पास, और ये मैं अपनी बात नहीं कह रहा हूं, यह हाईकोर्ट ने जो टिप्पणी की है मैं उसको अक्षरशः वैसे ही रखने की कोशिश कर रहा हूं। यह चौथा कोण है त्रिकोण का। अब आप बताइए कि जिम्मेदारी कौन लेगा, किसकी जिम्मेदारी? अभी मैं बात करूंगा तो बहस वहीं शुरू हो जाएगी कि मैं तो सही हूं, गलत तो ये है। रामचरण जी, रामचरण से पूछेंगे तो कहेंगे खिलावन बहुत बदतमीज आदमी है। हाँ जी, राइट राइट, क्या कहां से आना हुआ?
उत्तम नगर से सर।
उत्तम नगर से। बारिश हुई थी कल की, उत्तम नगर बच गया?
बहुत बारिश हुई सर, बहुत बारिश हुई सर, मत पूछिए सर, दिल्ली बेहाल है सर।
कितना पानी था? अरे बताइए ना, अरे कितना पानी था?
हम लोग खुद बहुत से कम से कम सर इतना पानी आ गया रोड पे।
इतना पानी?
जी जी सर, बहुत सर, डूब गए बिल्कुल था सर।
अरे इतना था कि नहीं था? अरे इतना था इसके अंदर कि नहीं था? आए है, बस इतना था आंखों में तो बहुत काफी। आऊंगा, कंप्लीट कर लीजिए बात, फिर आगे बढ़ाता हूं, आता हूं।
देखिए, बात सिर्फ दिल्ली के संदर्भ की नहीं है, दिल्ली एनसीआर में तमाम मीडिया कैमरे ने कल दिखाया।
9 साल से आप है हुजूर आली, मैं आपसे जानना चाहता हूं, अब 9 साल से सत्ता में हैं आप, आम आदमी पार्टी, 9 साल हो गए, जवाब आपको देना है और आप दीजिए, बाकी से तो मैं पूछूंगा। मल्टीपल एजेंसीज हैं, मैं पूछूंगा।
देखिए, हम तो 9 साल से हैं, लेकिन इस देश में सरकारें 70 साल से हैं। जब दिल्ली एनसीआर की बात आती है, आप देखिए गुड़गांव नोएडा देखिए, मैं किसी एक सरकार की बात नहीं कर रहा, मैं सबकी बात कर रहा हूं।
70 साल वाले भी बैठे हैं, 70 साल वाले बैठे हैं।
जब दिल्ली के पड़ोसी राज्यों में आप सेक्टर 18 फरीदाबाद की बात कर लीजिए, गुरुग्राम की बात कर लीजिए, जब दिल्ली डूबती है तो गुरुग्राम डूब जाता है। जब लखनऊ के अंदर, लखनऊ की विधानसभा में पानी भर जाता है, सोचिए वहां तो ट्रिपल इंजन की सरकार है। जब बात मुद्दों की आती है, हम अकाउंटेबिलिटी की बात करते हैं, चाहे अकाउंटेबिलिटी दिल्ली के सारे अधिकारी कर्मचारी की हो, चाहे एलजी साहब की हो, चाहे भारतीय जनता पार्टी की हो, चाहे आम आदमी पार्टी की हो, अकाउंटेबिलिटी फिक्स करने का समय है, जवाब देना चाहिए जिन अधिकारियों को। मैं देखिए, मैं उदाहरण आपको देना चाहता हूं। मान लीजिए आपने अपने किसी नौकर को 100 रुपए दिए कि भाई ये वाला काम करके आ जाओ, वो वापस आता है, आप ये पूछेंगे ना कि आप 100 रुपए आपको दिए थे, आप काम हुआ कि नहीं हुआ? अगर आपसे वो कह दे कि नहीं नहीं मैं आपको नहीं बताऊंगा, मैं तो किसी तीसरे आदमी को बताऊंगा काम हुआ कि नहीं हुआ, आप कैसे करेंगे काम?
मैं त्रिकोण का चौथा कोण तो बता दिया था ना मैंने, अभी इसमें पांचवा कोण भी बताऊंगा आपको, बताऊंगा आपको।
बात
अरे खबर के पीछे की इतनी परतें हैं। बोले कि यहां पे मल्टीपल एजेंसीज हैं, दिल्ली में काम करना बहुत मुश्किल होता है। डीडीए किसी के अंडर में आती है, एमसीडी किसी के अंडर में आती है। नाला मैंने बताया कि जहां डूबे वो डीडीए का, जहां बह के मिले वो एमसीडी का, जहां लाश मिली वो कौन जाए। ये तो थानों का सुनते थे हाल, ये नालों पे भी यहाँ पे बंटवारा है। आ रहा हूं, खड़े रहिए जी। नीति शर्मा,
अकाउंटेबिलिटी की ये लोग जो बात करते हैं, जिस समय किसी सड़क का उद्घाटन करना होता है ना प्रतीक जी, तो रिबन काटने और नारियल फोड़ने के लिए सबके सब अकाउंटेबिलिटी से अपना अकाउंट बढ़ाने के लिए वहां पहुंच तो जाते हैं, और लेकिन जब राजेंद्र नगर जैसी घटना आती है तो ये अकाउंटेबिलिटी की बॉल किसी और के कपाले में फेंकते रहते हैं। ये सच्चाई है।
क्या बात है जी।
नालों की सफाई की जरूरत नहीं है दिल्ली को। जो राजनीति में जो सरकारें, इनके अंदर जो गंदगी, इनके नालों को साफ कर लोगे, दिल्ली के नाले अपने आप साफ हो जाएंगे। सरकार इनकी, मुख्यमंत्री इनका, मंत्री इनका, एमएलए इनका, पार्षद इनका। अरे मेयर साहिबा ने तो मानसून आने से पहले घोषणा करी थी, प्रेस कॉन्फ्रेंस करी थी, दिल्ली वालों आओ मानसून एंजॉय करो, फ्री फ्री में करके मौत को फ्री में बांटने वाली सरकारें बन चुकी है।
10 सेकंड का समाधान है। मैं इनसे पूछना चाहता हूं, जिस चीफ सेक्रेटरी जो भारतीय जनता पार्टी के फेवरेट हैं, जिनका टर्म खत्म होने के बाद 3-3 बार एक्सटेंशन को दिया गया, क्या उनको सस्पेंड नहीं होना चाहिए जिनकी जिम्मेदारी थी? क्या एमसीडी कमिश्नर जिसकी जिम्मेदारी थी दिल्ली की नाली गलियों को साफ करने की, उसको सस्पेंड नहीं होना चाहिए क्या? भारतीय जनता पार्टी और अधिकारी कर्मचारी को बचाने में क्यों लगी हुई है? उनकी जिम्मेदारी तय कब होगी? क्या भारतीय जनता पार्टी कमिश्नर की साठगांठ है कि पैसा कमा के भारतीय जनता पार्टी को दिया जाता है, जिससे जब जब बात आती है उनको सजा की भारतीय जनता पार्टी बौखला जाती है, हमको गाली देने लग जाते हैं। अरे भाई बताओ ना, उनकी जिम्मेदारी क्या है, आपकी रिश्तेदारी क्या है उनसे, आपका संबंध क्या है, आप पैसे खाते हैं क्या उनसे? पैसा खाना कब बंद करोगे? अरे 15 साल तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार थी एमसीडी में,
जेई इनका, डीसिल्टिंग का काम इनका, पैसा कहां कहां खाया गया, पैसा जेई ने खाया, जेई ने काउंसलर को दिया, काउंसलर ने एमएलए।
बाप बड़ा ना भैया सबसे बड़ा। तुम लोग को भी सब मालूम है, चुप बने रहते हो, गुट्टा बने रहते हो, चुपचाप खड़े रहते हो। मैंने कहा था त्रिकोण का चौथा कोण बताया था, पांचवा कोण बताऊं? सुनते रहो, एक ही त्रिकोण के अंदर 10-12 कोण बताऊंगा मैं आज आपको। पांचवा कोण बाबूजी ये सुनिए त्रिकोण का, कि जब मैंने चुनाव लड़ा था तो मैंने ये कहा था कि एक बार सत्ता मुझे मेरे हाथों में दे दीजिए, तब मैं कोई शिकायत नहीं करूंगा, आपके ऊपर कोई शिकन नहीं आने दूंगा। बस एक बार मुझे सत्ता दे दीजिए, मैं कोई रोना आपसे नहीं रोऊंगा। मैं आपके बच्चों का, आपका और आपकी शिक्षा का, आपकी व्यवस्था का, आपके सारे उत्तराधिकार और जितने भी अधिकार हैं उन सबका जिम्मेदारी लूंगा। बस एक बार उस गद्दी पे बैठा दो मुझे बस। ये हो चाहे केजरीवाल, चाहे इधर हो चाहे उधर हो, एक तरफ ना बोलो मेरे भैया, तभी तुम ही जिम्मेदार तुम ही हो। बस एक बार सत्ता मेरे हाथ में दे दो, मलाई कैसे खानी है मैं राम खिलावन को भी सिखाऊंगा, सुरेश को भी सिखा दूंगा। ये कोण का, त्रिकोण का पांचवा कोण बताया था। कहां गया बीजेपी? जनाब अली,
बड़े अच्छे खासे झूठ, क्योंकि सीखा जिनसे है वो तो ये जेल में है, वो भी दुनिया भर के झूठ बोल के जेल पहुंचे हैं। दो चार इनके नेता बचे हैं जो रोज प्रेस कॉन्फ्रेंस करके झूठ बोलते हैं, लेकिन एक दिन भी राव सर्कल के बैठे जो बच्चे वहां बैठे हैं उनके पास एक दिन भी मंत्री जी मिलने के लिए गए नहीं। मुझे लगता है
छात्रों ने नहीं आने दिया, छात्रों ने नहीं आने दिया।
इससे ज्यादा खराब स्थिति नहीं हो सकती। अब सुन लीजिए, कल दुर्गेश पाठक बारिश होने के बाद वहां खड़े होते हैं और जो मशीन लगी है उसके आसपास खड़े होकर अपने दोस्त को फोन पकड़ाते हैं, कहते हैं मेरा वीडियो बनाओ, मैं पानी को अपने हाथों से हटाऊंगा। मतलब बारिश का पानी दुर्गेश पाठक आप हाथों से हटा करके साफ कर देंगे, किसी मशीन को प्रोक्योर करने की जरूरत नहीं है। इसीलिए दिल्ली का ये हाल आज की डेट में हो गया है, क्योंकि इनकी फोटोग्राफी, इनकी वीडियोग्राफी, इनकी ड्रामेबाजी, इनके इश्तिहार, इनके अखबार, इनका टीवी, इनका रेडियो, हर जगह बेमिसाल केजरीवाल। ये किया है दिल्ली का हाल तुम्हारे बजट की सरकार।
बाबू साहब बोलते बोलते बोल गए, ये टीवी, ये अखबार, ये पत्रकार, अरे ये तो कहा जाता था, ये लोग कहते थे इनके हैं, या तो आप इनके बोल गए। अरे गजब हो गई बात, क्या बात है, बोलते बोलते हैं ना, बोलते बोलते बोल जाते हैं। मैं आ गया शास्त्री जी, आपके पास आ रहा हूं, बहुत दिनों बाद शो में आए। मैंने आज तारुफ भी नहीं कराया किसी का, वो बीजेपी वाले लेट आए, मैंने उनकी वजह से थोड़ा लेट हो गया। बहुत बहुत स्वागत है आपका, प्लीज ताली बजा के इनका स्वागत करिए। बड़ी संवेदनशील घटना थी। मैं सिर्फ एक बात सोच रहा था, मेरे दिमाग से नहीं निकली थी बात, मैं सिर्फ एक ही बात सोच रहा था, वो जब 3 साल का बच्चा नाले में गिरा होगा तो उसकी मां ने उसके हाथ को पकड़ने के लिए कितनी लंबी छलांग लगाई होगी। मैं सिर्फ ये सोच के रुक गया, मैं क्या तारुफ कराऊं, किसका परिचय कराऊं, किसको कहूं कि आओ आप आप हैं, आप आप हैं, आप आप हैं।
मां ने तो साथ नहीं छोड़ा, लेकिन जिन्होंने आपने जिनको चुना था, जिन्होंने कहा था एक बार बस वोट पे गद्दी पे बैठाओ, उसके बाद तुम्हारे चेहरे पे शिकन नहीं आने दूंगा, तुमने पैर में पट्टी बांधी है, चोट लग गई, कल मैनहोल में गिर गए, बच गए, तभी आज हनुमान जी के पास गए थे। एक बार बचे हो, दिल्ली में रह रहे हो, पर खतरा बार बार है, ध्यान रखना, हनुमान जी के मंदिर में जाते रहना। क्या नाम है, क्या नाम है साहब?
जाता ही हूँ मैं तो। सुशील दुबे मेरा नाम।
दुबे जी, जाते रहिएगा क्योंकि एक ही बार बचे हैं, बाकी की गारंटी नहीं लेता कोई यहाँ पे। कहां से आना हुआ? नमस्ते, कहां से आना हुआ?
दिल्ली से ही है।
दिल्ली से। क्या नाम है?
सिमरन।
सिमरन। आपका?
चंचल।
चंचल। सिमरन क्या करती हैं आप?
मैं स्टूडेंट हूँ, MBA।
MBA student है, मैनेजमेंट का ही सवाल है। पवन जी बोले, पवन जी का नंबर है। भाई सुनो, मैं आ रहा हूं बेटा, आ रहा हूं, खड़े रहो चुपचाप, मैं आ रहा हूं। अरे मुझे मालूम आपको पहली बार तो आप आए नहीं है यहाँ पे, तो आप खड़े रहिए, मैं आऊंगा। हर आदमी यहां पे चाहता है कि एक बार गद्दी दे दो मुझे ना, मुझे भी दे दो, यहां आके बोलना है। मोहल्ले में कमेटी बना के काम नहीं करना है, तो क्यों नहीं बना रहे हो? लगाओ गार्ड साहब जी। सिमरन रुको, नहीं सुनेंगे जी। सिमरन बोलिए,
हाँ जी।
क्या लगता मैनेजमेंट में कहां कमी है?
मैनेजमेंट में तो पूरा सिस्टम में ही लूप होल्स है हर जगह, कहीं ना कहीं।
रुको एक मिनट, रुक जाओ एक मिनट, चुपचाप रहो, खड़े रहो, खड़े रहो।
गवर्नमेंट सेटअप कमिटमेंट्स कुछ की जाती है, होता कुछ और है। ग्राउंड लेवल पे जो हो रहा है उसको चेक करने कोई आता नहीं है, तो पूरा सिस्टम ही कहीं ना कहीं लूप होल से भरा हुआ है। प्रॉमिस कुछ किया जाता है, ग्राउंड रियलिटी बिल्कुल ही अलग होती है।
ग्राउंड रियलिटीज कुछ और है। आप बोले कि बोलने क्यों नहीं दे रहे हैं? हर आदमी को बोलना है, क्योंकि सुनिए, आप वहां क्यों नहीं गए? हल्ला जहां मच रहा है वहां भी तो वही कैमरे तो लगे हैं, चले जाइए वहां, बोलाइए जाके। वहां क्यों नहीं गए बोलने? मैं आऊंगा। आप कई बार आते हैं शो में, आपको अपना पेशेंस नहीं खोलना चाहिए, आप बिल्कुल खोलना नहीं चाहिए जी। Of course I will come, तो कांग्रेस will respond. Ji management की स्टूडेंट है शास्त्री जी, मैं आपको जानता हूं अच्छी तरह से, पढ़े लिखे लोग राजनीति में बहुत कम हैं और आप तो मैनेजमेंट की डिग्रियां कई हासिल कर चुके हैं। मैं ये जानना चाहता हूं कि ये मल्टीपल एजेंसीज, ये तमाम सारी चीजें जो हो रही हैं, कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी है या दिल्ली में रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने की जरूरत नहीं है? बस ये कि मेरा सिरा दूसरे सिरे में था। ये नारा 1350 मीटर का है, 1000 दिल्ली सरकार में आता है, 350 डीडीए में आता है, यानी सेंट्रल का है। जी,
देखिए, 9 साल से अरविंद केजरीवाल की सरकार दिल्ली वालों को बेवकूफ बना रही है। सच्चाई ये है कि दिल्ली आज 9,
आप भी तो पहले आम आदमी पार्टी में रहे हैं ना?
तो इसीलिए तो छोड़ दिया, जब देखा कि कितने कितने बेवकूफी है, कितनी बदमाशी है, तो छोड़ दिया।
आगे आइए, आइए, आगे आइए, अंदर बुलाओ इनको, बैठा लो। जी
तो मैंने देखा, आया था कुछ सोच के, जैसे ये जितने लोगों ने सपोर्ट किया, वोट किया केजरीवाल को, दिल्ली बदल जाएगी, देश बदल जाएगा। मैं भी वो सोच के आया, मगर देखा ये तो महाबहरूपी है। ये तो एक बात करते बस कुर्सी की लालच, कुर्सी की लालच। आज 9 साल की ये बात कर रहे हैं, क्या दिल्ली 9 साल पुरानी है?
नहीं, दिल्ली 9 साल तो पुरानी नहीं है।
दिल्ली 70 साल पुरानी है। जब कांग्रेस की सरकार थी, देश में भाजपा की सरकार थी, शीला दीक्षित यहाँ थी, सरकार चल रही थी, काम हो रहा था। ये कनॉट प्लेस जो बना है, ये आज की तारीख में जो रेनोवेशन हुआ, ये शीला जी के समय हुआ। जो मेट्रो चली,
आपके सवाल, आपके जवाब से बीजेपी वाले अंदर अंदर मुस्कुरा रहे हैं।
जो मेट्रो बनी वो शीला जी के समय बनी, फ्लाईओवर बने शीला जी के समय बने। उस समय भी अफसर अलग थे, उस समय केंद्र में सरकार भाजपा की थी, उसके बाद पलटा, दिल्ली में सरकार भाजपा की हुई, केंद्र में सरकार कांग्रेस की हुई, तब भी काम चला। ऐसा 9 साल में क्या अनोखा हो गया कि काम ठप हो गया?
आज हाईकोर्ट ने कहा है कि जो फ्री रेवड़ियां बांट रहे हैं आप, तनख्वाह देने के लिए कर्मचारियों के पास तनख्वाह देने के लिए पैसे नहीं है। और ये स्थितियां पहुंच, और ये एक शहर की बात नहीं है।
दिल्ली में
मैं आऊंगा बाद में लखनऊ में जो हुआ, जो अधिकारियों का, पुलिस अधिकारियों का निलंबन हुआ, मैं और उसमें 3 कांस्टेबल और 4 बड़े ऑफिसर हैं। मैं उस घटना में बाद में आऊंगा कि कितने इररिस्पांसिबल हम लोग भी हैं, मैं बाद में आऊंगा। शास्त्री जी
प्रदीप जी एक दो बातें बोलना चाहता हूं।
जरूर बोलिए।
31 साल से दिल्ली में मुख्यमंत्री हैं, 31, पिछले 9 साल से पहले भाजपा का भी मुख्यमंत्री रहे, कांग्रेस के रहे, तब काम चलता रहा।
जी।
आज की तारीख में 9 साल में,
तो क्यों, मैं जानना चाहता हूं शास्त्री जी, 5 साल आप आम आदमी पार्टी में रहे, आज आप कांग्रेस में, मैं पार्टियों की बात ही नहीं कर रहा हूं, मैं जानना चाहता हूं कि वाई, आप तो पढ़े लिखे नेता हैं
हाँ, क्योंकि उसका कारण ये है कि अगर केवल सत्ता के लालच में, पैसे के लालच में कुर्सी पे बैठे रहोगे तो दिल्ली के लोगों के लिए काम नहीं कर सकते हो। आज मैं पूछना चाहता हूं,
भाई। वो ये कहते हैं कि आप मुझे पुलिस उठा के बंद कर देते हैं, तो मैं तो जेल में हूं, कैसे काम करूं?
उस सड़क पे राजेंद्र नगर में सड़क पे जो गाड़ी चला रहा था उसको अरेस्ट कर लिया क्योंकि वो गाड़ी चला रहा था। अरे भैया, अफसर, कितने अफसरों को अंदर किया? एमएलए को अंदर किया कि नहीं किया? एमएलए को अंदर करो, अफसरों को एमसीडी के अंदर करो। मैं कहता हूं अगर भाजपा के अंडर में है तो भाजपा वालों ने कितनों को अंदर किया, आम आदमी ने कितनों को अंदर किया, एमएलए को अंदर किया, एमपी को अंदर किया। वोट देने तो मांगने तो आ जाते हैं सारे।
एक गाड़ी जो चला रहा है उसको अंदर कर दिया, उसकी गलती क्या थी? उस सड़क पे पानी भरा था, गाड़ी धीरे धीरे चला रहा था। मगर जो अफसर थे किसी को अंदर नहीं किया गया, आईएएस ऑफिसर को अंदर नहीं किया गया, एमएलए को अंदर किया नहीं गया, एमसीडी का कॉर्पोरेटर आम आदमी का उसको अंदर किया नहीं गया, जो भाजपा के सांसद है उसको अंदर नहीं किया गया। मैं पार्टी की बात नहीं कर रहा हूं, जिनको अंदर करना चाहिए उनको तो अंदर करो।
न जी बोलिए।
हाँ जी, केजरीवाल दुनिया का सबसे बड़ा बेईमान आदमी।
अरे रुकिए रुकिए रुकिए, बस यही शुरू हो गया। नहीं नहीं नहीं, एक बात नहीं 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 नहीं,
केजरीवाल जी की हत्या कराना चाहते।
अरे रुको रुको रुको, ना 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 ना, नहीं, ये सब नहीं, बिल्कुल मुद्दे से भटक जाएंगे आप, बिल्कुल मुद्दे से भटक जाएंगे। और मैंने आपसे कहा था कि खेल ये है, 1350 मीटर नाला है, 1000 मीटर नाले पे एक सरकार, 350 पे एक सरकार, और वो मां बेटे नाले में डूबकर मर गए। और ये कहा जा रहा है कि मेरी जिम्मेदारी नहीं, ये मेरी जिम्मेदारी नहीं है, ये जिम्मेदारी उनकी है जो पंजाब से आए हैं। जी
देखिए, मुद्दे से ना भटकते हुए मैं आपको एक बात बताता हूं। भाई साहब ने थोड़ी देर पहले डीसिल्टिंग की बात करी थी। मोस्टली कंडीशन समझते हैं भाई, इंद्र भगवान बारिश कर रहे हैं, अब उनको तो कोई रोक,
डीसिल्टिंग मतलब वो जो गाद जमा हो जाती है नाले के अंदर, समझते हैं ना आप? जी।
अब ऊपर से मूसलाधार बारिश हो रही है, बारिश को तो कोई रोक नहीं सकते, ना जनता रोक सकती, ना नेता रोक सकते, ना अफसर रोक सकते, ना पुलिस रोक सकती। काम हो सकता था मैनेजमेंट के तरीके से, अगर एमसीडी ने, दिल्ली जल बोर्ड ने, सिंचाई बोर्ड ने, पीडब्ल्यूडी के बोर्ड ने समय से डीसिल्टिंग करी होती। डीसिल्टिंग उसे कहते हैं जिसमें नाले की गाद को निकाला जाता है, जो गाढ़ी गाद बन जाती है, जिसकी वजह से पानी का फ्लो रुक जाता है और जिसकी वजह से आप जल भराव की प्रॉब्लम को फेस करते हैं। मैं आम आदमी की पार्टी की साइट का ही एक डेटा बता रहा हूं जो 2022 ने इन्होंने अपनी वेबसाइट्स पर प्रोड्यूस किया हुआ है, लेकिन उसके बाद कोई डेटा वहां पर नहीं है डीसिल्टिंग का। इनका कहना है 2021-22 के आंकड़ों के अनुसार सिंचाई विभाग ने 3 लाख मीट्रिक टन उस साल हटाया, लोक निर्माण विभाग ने 2 लाख मीट्रिक टन हटाया, दिल्ली नगर निगम ने तीनों ने मिला के 2 लाख मीट्रिक टन हटाया, दिल्ली जल बोर्ड ने 40,000 मीट्रिक टन हटाया। टोटल मिला के कुछ करीबन 8-9 लाख मीट्रिक टन के हिसाब का आसपास का बैठता है। और हमारी इन्वेस्टिगेशन में जितना अभी तक हमने फाइंड आउट किया है, 24 का ना तो कोई डेटा इनकी साइटों पर अवेलेबल है, ना डीसिल्टिंग के लिए कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है, और जितना अनुमान हमारा है जहां पर यह गाद डाली जाती है वहां पर एक भी ट्रक की एंट्री और एग्जिट नहीं है। जब गाद निकाली ही नहीं तो जल भराव तो होगा ही।
त्रिकोण का पांचवा कोण बता चुका था, छठा कोण और बता देता हूं। सारे कोण आज सुनो, एक ही त्रिकोण के अंदर सारे कोण बताऊंगा। मैथमेटिक्स का स्टूडेंट मैं भी रहा हूं, संभावनाएं हर जगह होती हैं। गाद निकालने की बात है, डीसिल्टिंग, नालों की सफाई, होती है नहीं होती है वो तो अलग प्रश्न है, वो तो लड़ाई है। लेकिन एक गाद यहां भी घुसी है, इसके अंदर यहां घुसी हुई है, और यही है कोण छठा। मैं आता हूं Aam Aadmi Party, now you please respond.
देखिए, दो विषय हैं। जब छात्रों का पेपर लीक हुआ, नीट का नेट का पेपर लीक हुआ, उन्होंने आवाज उठाई, उनको भारतीय जनता पार्टी ने पीटा। लेकिन जब राजेंद्र नगर की बात आती है, दिल्ली सरकार की मंत्री आतिशी जी, गोपाल राय जी, सौरभ भारद्वाज जी उन छात्रों के साथ में बैठते हैं और रेगुलेशन एक्ट बनाने का काम करते हैं। और उसी समय पे भारतीय जनता पार्टी के एलजी साहब उन कोचिंग संस्थानों के बड़े बड़े अमीर जो मालिक हैं उनके साथ बैठ के बंद कमरे मीटिंग कर रहे थे। क्या सेटिंग कर रहे थे? क्या उनके ऊपर एक्शन नहीं होना चाहिए था? जो हमारे 3 बच्चों की मौत इनके कारण हो गई, उन पर एक्शन ना हो तो एलजी साहब क्या सेटिंग कर रहे थे? मैं मान लेता हूं कि दिल्ली के चीफ सेक्रेटरी ने सौरभ भारद्वाज जी को झूठ बोला। हमने कहा झूठ बोला कि जब हमने कहा कि डिसिल्टिंग होगी, उन्होंने कहा हो गई, लेकिन झूठ बोला, मान लिया इनकी बात, मान झूठ हो गया। तो क्या चीफ सेक्रेटरी के को सस्पेंड होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? चीफ सेक्रेटरी का भारतीय जनता पार्टी से रिश्ता क्या है कि जिनका टर्म पूरा हो जाता है, किसी अधिकारी का टर्म पूरा होने का 3-3 बार एक्सटेंशन मिल गया, उसको एक्सटेंशन कैसे मिल गया? तो भारतीय जनता पार्टी की चीफ सेक्रेटरी की और कमिश्नर की क्या रिश्तेदारी है?
अब चीफ सेक्रेटरी, आठवां कोण गिनाऊं या सातवां गिनाऊं या छठा गिनाऊं? यह रिश्ता, मुझे नहीं मालूम है सीरियल आता है कि नहीं आता है। यह रिश्ता क्या कहलाता है? कौन सा रिश्ता है? भ्रष्टाचार का। ये रिश्ता क्या कहलाता है ये जानना बहुत जरूरी है। हाँ इधर आओ जल्दी।
यही हमारे अरविंद केजरीवाल जी थे, जब एमसीडी बीजेपी में थी, काम हो रहा था। इससे पहले इतना जल भराव नहीं होता था। ये तो मैं डंके के चोट पर कहता हूँ, जितना आज के टाइम पे बुरा हाल है, डंके के चोट पर ही मैं कह रहा हूँ।
तो क्यों होता है?
आज ये इनकी सरकार है, इन्होंने इनकी सरकार में पहले क्या था, दिल्ली सरकार, सुनिए, दिल्ली सरकार और एमसीडी की लड़ाई थी।
गुड़गांव में हमारी सरकार है क्या? नोएडा में हमारी सरकार है क्या? लखनऊ हमारी सरकार है क्या?
इन्होंने कहा एमसीडी हमको दे दो।
पहले तो बात ये सुनो, इनकी सरकार, इनकी सरकार कहना बंद करो। दिल्ली की सरकार
मैं कह रहा हूँ, नाला जल भरा, इनके नेता बोल रहे थे, अरविंद केजरीवाल जी कह रहे थे कि एमसीडी हमको दे दो, भारतीय जनता पार्टी भ्रष्ट पार्टी है, इन्होंने बोला था।
इनके नहीं।
आज ये एमसीडी में आकर के इन्होंने जब एमसीडी मिल गई तो अभी एलजी से लड़ाई लड़ रहे हैं, फिर चीफ सेक्रेटरी से लड़ाई लड़ रहे हैं। सिर्फ लड़ाई करते रह गए, 10 साल तक काम नहीं कर पाए जनाब, कभी भी अपनी जिम्मेदारी को नहीं समझा इन्होंने। सिर्फ बीजेपी बीजेपी कांग्रेस। अरे भैया तुम काहे के लिए आए हो साहब?
जयपुर में किसी की है?
तुमको 70 में 67 दिया, 70 में 62 दिया, इतनी प्रचंड बहुमत दिया, फिर भी तुम अपनी जिम्मेदारी नहीं लेते हो। इसका मतलब यह है कि आप सबसे बड़े भ्रष्ट, सबसे बड़े झूठे लोग हो।
नमस्ते, कहां से आना हुआ?
दिल्ली से हूँ सर मैं।
क्या नाम है बाबू?
विक्रांत नाम है मेरा।
विक्रांत। विक्रांत क्या काम करते हैं?
सर मेरा एक छोटा सा कैफ़े है, मैं वो रन करता हूँ।
कैफे है। बहुत बहुत शुभकामनाएं। पहले तो खूब अच्छा काम हो, खूब अच्छा काम करें, साफ सफाई का ध्यान रखें और जो भी पर्यावरण में जो भी कंट्रीब्यूशन उसको सुरक्षित करने में कर सकते हैं वो करते रहें, क्योंकि कचरा दिल्ली बहुत निकालती है। कचरा दिल्ली, मैं कह रहा हूं, कचरा बहुत दिल्ली निकालती है और उसका निष्पादन कैसे हो पाता है, ये नहीं हो पाता, कितना हो पाता है, ये भी एक आंकड़ा है जिस पे बात करना है मुझे, आज बुलाया जी। You want to say something?
Sir मैं यही कहना चाहता हूँ कि हमारे देश में प्रॉब्लम पता क्या है कि अगर जब तक कोई ट्रेजेडी नहीं होती या कोई मिस हैपनिंग नहीं होती है तो सबके मेडल ओके हैं, लेकिन जैसे ही किसी के ऊपर कोई मतलब कोई प्रॉब्लम हो जाए, कोई मिस हैपनिंग हो जाए, तो क्या होगा कि ये कांग्रेस ने करा, ये बीजेपी ने करा, ये उसने करा।
हाँ जी, बिल्कुल मानता हूं। और इसी में बात जोड़ देता हूं आगे, इसी में एक बात आगे जोड़ देता हूं।
आप।
वो तीन होनहार यूपीएससी के एस्पिरेंट्स, मौत हो गई, मीडिया भी खूब चिल्ला लिया, शांति ही होने वाला था, पता नहीं ऊपर वाले को क्या सूझी, फिर दिल्ली में बारिश कर दी और फिर मीडिया बोलने लगा, फिर मीडिया बोलने लगा। हम भी तभी बोलते हैं, माइक तभी गांडीव अपना उठाते हैं जब 5, 6, 10 लोग निपट जाते हैं।
क्यों सर, ऐसा क्यों करते?
गैर जिम्मेदार हैं, आपने बनाए हैं ऐसे, आप मेरे पिता हैं, अधूरी शिक्षा देते हैं हमें, ईमानदारी के रास्ते पर चलने को सिखाते हैं, घर में बैठ लेते हैं, कुछ और कथाएं पढ़ते हैं। तो आपने शिक्षा अधूरी दी तो ये होगा। कहते जरूर हैं आप ईमानदार बनिए, कहते जरूर ईमानदार बनिए। पानी जब धोते हैं, जब टूथब्रश, पानी की बात कह रहा हूं साहब, अभी हम पानी के संकट से जूझ रहे हैं और अभी मई और जून में दिल्ली में पानी पीने के संकट से जूझ रहे थे, और ये ईमानदारी है हमारी, ये ईमानदारी है। हम अभी पानी पीने की संकट से जूझ रहे थे, अब ज्यादा पानी बरस गया, ये जूझ रहे हैं।
और अभी अक्टूबर में हम पोल्यूशन से भी जूझना शुरू करेंगे।
देख लीजिए आप, आ जाइए दिल्ली में रहिए आके, दिल्ली आपका स्वागत करते हैं, आप मुस्कुराइए क्योंकि आप दिल्ली में हैं। हाँ जी, तंज कस रहे हैं आप, आपको बहुत दूर से मजा आ रहा है।
नहीं, मैं बोल, आप मुस्कुराइए, आप ऐसे लंदन में हैं जहां पर 3 IAS aspirant डूब कर मर जाते हैं। आप मुस्कुराइए, आप ऐसे दिल्ली में हैं जहां पर कोई करंट लग के मर जाता है। आप मुस्कुराइए, आप ऐसी दिल्ली में हैं कोई मैनहोल के खड्डे में डूब के मर जाता है। सुन लीजिए, सुन लीजिए, मैं नहीं मानता इस सिस्टम में अगर हमारी भी मिस्टेक है तो उसके लिए हम भी जिम्मेदार हैं।
हाँ बस आप बोलिए।
जब मौत है तो कम से कम इतना संवेदनशील हर पार्टी को होना चाहिए। सिस्टम में जिसकी जिम्मेदारी है उस पर ठोकनी भी चाहिए, लगानी भी चाहिए।
गरवा साहब, मैं आपको बहुत अच्छी तरह से जानता हूं, बड़े युवा आदमी हैं।
मैं इसलिए कह रहा हूं।
उस मां ने उस बच्चे का हाथ नहीं छोड़ा, वो डूब रहा था। कैसे भूल जाऊं, बार बार वही दृश्य मेरे सामने दिमाग में, वो जो गाद भस गई है ना मेरे अंदर, वो बार बार आ जाती है। वो हमको अब विचलित करती है, विचलित करती है। वो मां कूद गई नाले में, जानती थी कि मौत होगी, जानती थी वो। बाकी घटनाओं का जिक्र उसके आसपास के रेफरेंस में दूंगा नहीं, बाकी लोग तो खड़े थे, वो कूद गई। लेकिन हम इतने संवेदन शून्य हो गए कि हम कूद नहीं पा रहे हैं। अभी हम बाहर खड़े हैं, आंच ले रहे हैं और ये बता रहे हैं कि अभी अक्टूबर में, अभी तो मई में पानी से जूझ रहे थे, पीने के पानी से, अब ज्यादा पानी से जूझ रहे हैं और अक्टूबर का इंतजार कर रहे हैं कि पोल्यूशन आएगा। आ गए आप मुंबई से, मुंबई वाले, ओस्टमी मरीजों वाले, हाँ बात करेंगे, जरूर करेंगे, आज करेंगे जी। Please complete your sentence.
जब ऐसी स्थिति हो तो मन आपका भी दुखता है और ऐसी बात पर ना राजनीति करने का मन करता है, ना किसी पर आक्षेप लगाने का मन करता है। क्योंकि मुझे भी ध्यान है जब मेरी प्लेसमेंट पहली बार हुई थी, मैंने भी माँ को फोन किया था कि मम्मी मेरी प्लेसमेंट हो गई, तो मेरी माँ कितनी खुश थी। तो मैं सोचता हूँ जो बच्चा मर गया, इसके लिए कुछ शब्द नहीं है, डिबेट है, हमारी भी परीक्षा है, हमें अपना पक्ष रखना पड़ता है।
मैं ऐसा नहीं मानता कि नेता लोग जितने हैं वो सब संवेदन शून्य है, मैं बिल्कुल नहीं मानता। मैंने कहा, जब आपने कहा कि क्यों होता है, आप पत्रकार हैं, आप तभी क्यों जागते हैं, आपने कहा था ना, मुझसे पूछा था ना, तो दोषी क्या हम नहीं है? हम भी तो हैं ना, मुलव्विस है, बराबर के हिस्सेदार हैं, बराबर के हिस्सेदार। मैंने बार बार कहा, मैं बताता हूं, तैयारी कर लो, प्रश्न पेपर आउट करता हूं, ऊपर वाला करे रहम करे दिल्ली पे। सिस्टमिक जोन, जहां पे जिसको भूकंप कहते हैं, जिस जगह दिल्ली बसी है, जिस जगह रहते हैं, ऊपर वाला रहम करे, कभी आए ना, वरना वो स्तर स्थिति होगी। शास्त्री साहब पसीना पोंछने लगे, वो स्थिति होगी जहां हम लोग रहते हैं सर, सिस्टमिक जोन 4 में है, ऐसी स्थिति आएगी। पर्यावरणविद बैठे हैं सामने कि तैयारी क्या है मुझे नहीं मालूम, तैयारी क्या है मुझे नहीं मालूम। और मैं कह रहा हूं कि मैं पत्रकार हूं, पहले से बता रहा हूं, तैयारी करनी चाहिए।
मैं कह रहा हूँ कि जब गाद नहीं निकाल पा रहे तो उसकी क्या करेंगे जब भूकंप आएगा?
तो वोट काहे दिया था आपने?
कुछ नहीं कर सर, वो तो सिस्टम करेगा ना सर, उसके लिए तो बैठाया है ना सर।
अरे हाय, बड़े भोले हो, हमारे गले मिल लो मुझसे, तुम जैसे लोग ही तो हो बस जो लोकतंत्र को जिंदा रखे हो। जी मैं आया, just give me a second. हाँ, समाजवादी पार्टी आइए, दो चार गाली आप भी सुनाइए।
देखिए सर, मुझे लगता है कि
आजमगढ़ से हैं, आजमगढ़ में मेरी मुलाकात हुई थी इनसे। आजमगढ़ में एक बहुत प्रसिद्ध मंदिर है गणेश जी का, जय गणेश जी, बोलिए जी।
जय गणेश, जय गणेश। सबसे पहले मेरी संवेदना उस माँ और बेटे के प्रति है और ये बहुत ही दुखद घटना है सर, इसमें राजनीति नहीं करना चाहिए। लेकिन सबसे बड़ा सवाल उठता है कि जो सरकार की एजेंसियां हैं उनमें समन्वय की बहुत बड़ी कमी है, क्योंकि मैनेजमेंट का
मल्टीपल एजेंसीज हैं दिल्ली में
वही सर मैं कह रहा हूँ कि कोऑर्डिनेशन की सबसे बड़ी कमी है। और चूंकि मैं भी मैनेजमेंट का स्टूडेंट रहा हूँ, इसलिए मैं जानता हूँ कि जो 5 जो प्रिंसिपल्स होते हैं मैनेजमेंट के, planning, organising, directing, staffing, controlling, इन सारी जो फैक्टर्स है मैनेजमेंट का, इस फैक्टर्स का कोई इंप्लीमेंटेशन कोई सरकार प्रॉपर तरीके से नहीं करती है, जिसका नतीजा होता है कि आए दिन इस तरह की घटनाएं देखने को और सुनने को मिलती हैं। दूसरी बात, आपने देखा होगा, एक छोटा सा एग्जाम्पल मैं दे रहा हूँ, इस समय हर घर नल जल योजना चल रही है, आप सबको पता होगा।
जी, चल रही है।
बढ़िया बढ़िया सड़कें बनती हैं और उसके बाद वो आते हैं, खोद के चले जाते हैं। उसके अलावा और कोई योजना होती है, रोड बढ़िया बना, उसके बाद खोद के उसमें पाइप डाला, छोड़ के चला गया। तो ये सारी चीज़ें अगर सरकार की एजेंसियों में जो पाइप डाल रहा है और जो रोड बना रहा है, इनके बीच अगर समन्वय रहता तो इस तरह की पब्लिक को समस्या नहीं झेलनी पड़ती।
ये छोटी सी घटना है लेकिन इशारा करती है, और ये होता है, ये होता है, ये होता है। बड़ी देर से हाथ उठा रहे हो भाई, क्या नाम है?
सर सचिन रजौरी गार्डन से आया हूँ।
रजौरी गार्डन से आए, दिल्ली के रहने वाले हैं।
हाँ जी
और कहने की जरूरत नहीं, पता अपने आप बता रहा है।
सर मैं भी डूब गया था।
अरे डूब कहता मैं आ रहा हूं बेटा, आ रहा हूं, बहुत देर से हाथ बढ़ा जी।
नहीं नहीं, मैं बता रहा हूँ।
सर, मुझे सिर्फ इतना कहना है कि हिंदुओं अपनी पॉपुलेशन बढ़ाओ, नहीं तो सब कुछ खत्म हो जाएगा।
हैं?
हिंदुओं अपनी पॉपुलेशन बढ़ाओ, नहीं तो सब कुछ खत्म हो जाएगा।
नहीं नहीं, सुना ही नहीं पड़ा, फिर से कहिए
हिंदुओं अपनी पॉपुलेशन बढ़ाओ, नहीं तो सब कुछ।
एक बार और बोलिए।
हिंदुओं अपनी पॉपुलेशन बढ़ाओ।
क्या नाम है आपका?
सचिन।
एजुकेशन बढ़ाइए।
पानी पिलाओ इनको, पानी पिलाओ, पानी पिलाओ, जनसंख्या बढ़ाओ। शादी हो गई? हाथ क्यों कांपता है आपका इतना? हाथ इतना क्यों कांपता है? स्वस्थ रहिए। और सारा स्वास्थ्य जो है ना, यहां से नहीं है, शरीर से नहीं है। शरीर में तो आप मुझसे ज्यादा स्वस्थ लग रहे हैं, ऊपर वाला आपको खूब लंबी आयु दे। स्वास्थ्य यहां से होता है, क्योंकि यहां ही गाद जम जाती है, उसी को निकालना होता है। गाद वहां नाले में तो फंसती है तो हादसे होते हैं, और जब यहां जम जाती है तो मुश्किल देश में होती है। जी मैं आया जनाब अली, यहां आइए। आप ही को सुनने के लिए बैठा था मैं, और आज ही ये सारा जो अनुष्ठान किया ये आप ही के लिए था। करें क्या, ये इतनी एक साथ इतनी बारिश,
देखिए, मैं पर्यावरणविद होने के नाते अपनी एक्सपर्ट ओपिनियन दे सकता हूँ कि हम इसको किस तरह देख रहे हैं। ये पूरी तरह से इम्प्लीमेंटेशन फेलियर है। हम बारिश के लिए तैयार ही नहीं है। दूसरी तरफ क्लाइमेट चेंज की प्रॉब्लम है जो ज़्यादा बारिश के लिए हमें आगाह कर रही है कि अनियंत्रित बारिश होगी, कम दिनों में ज़्यादा बारिश होगी, लेकिन हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर, हमारे नाले, हमारी सड़कें उसके लिए तैयार नहीं है।
हमारी फसलें तैयार नहीं है, हमारी फसलों का चक्र बदल गया है।
दूसरी तरफ हमारा पॉलिटिकल सिस्टम इतना करप्ट भी हो चुका है, इतना लापरवाह हो चुका है, कितने भी लोग मरे उससे हमें चिंता नहीं है। कभी किसी वजह से लोग मरते हैं, कभी मैन होल में गिरने की वजह से लोग मरते हैं। अभी आप दिल्ली का आंकड़ा देखें, 10 लोग मर चुके हैं 24 घंटे में ज़्यादा बारिश होने की वजह से।
सर एक बात अंदाजा लगाइए UPSC की तैयारी कर रहा बच्चा करंट से मर जाए शहराबाद साहब।
जी।
कल एक बच्चा 12 साल की उम्र का बच्चा करंट से मर जाए
तो सर इसकी वजह है ना, क्यों मर रहा है करंट से?
सर, क्यों नहीं क्रिमिनल केस, क्यों नहीं? और नेग्लिजेंस का जो केस दायर होता है उसकी जो धारा, एक दो धाराएं हैं उसमें, एक में तो मजबूती के साथ बाबूजी तान दिया जाएगा आदमी, लेकिन एक थोड़ा सा हल्की गुंजाइश रहती है। क्या नाम है सर? मैं आ रहा हूं सर, आप ही के पास आ रहा हूं।
मेरा नाम एस एस शर्मा, कलकत्ते से।
शर्मा साहब कहां से आना हुआ? कोलकाता दी केस जी।
सर क्या है कि हम लोग समझते थे कि अब मोदी जी को हमेशा गाली पड़ती थी। I am sorry, I am not favouring him.
एक दूसरे में
आज Kejriwal जी बोला करते थे कि उनके पास पढ़ाई लिखाई का एजुकेशन का कोई ज़्यादा सर्टिफिकेट नहीं है, बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस भी नहीं है, नॉलेज भी नहीं है, ठीक है मान गए।
नहीं नहीं, कोई बात नहीं, बोलने दो, बोलने दो, let him, let him. जी जी,
आज केजरीवाल जी बहुत ज़्यादा है, हाँ ITN है और उनके पास और भी बहुत ज़्यादा हो, और भी पता नहीं अंदर की शायद और भी ज़्यादा क्वालिफिकेशन हो, भीतर से जो आती है अंदर आध्यात्म वाली।
आईआईटी ने आध्यात्म, हाँ
तो लेकिन उसके बाद भी अगर सामने वालों को ये मालूम नहीं पड़ता है कि कहाँ पर क्या दुर्घटना हो सकती है, जो एडवांस इंटीमेशन नहीं समझ सकते हैं, उनके ऊपर क्या बोला जाए? What's one should say? आज हम लोग क्या समझ सकते हैं? हम आपकी टीवी देखते हैं, आपको देखते हैं, आपके बहुत से लोग विचार सुनते रहते हैं, लेकिन हमारे मन में कुछ नए नए भाव आते हैं ऑफकोर्स। लेकिन आज हम लोग भी ये सोच कर रह जाते हैं कि दिल्ली वाले क्या कर रहे हैं। नंबर 1। एक और बात मैं आपको बोलना चाह रहा था कि आज ये जो प्रचार करते हैं इलेक्शंस वगैरह में, इनकी क्या आवश्यकता है?
जरूर बोलिए
ये जो आज मोदी जी बोलिए या कोई भी राहुल गांधी बोलिए, कोई भी आदमी ये प्रचार क्यों करते हैं?
रिस्पॉन्सिबिलिटी कोई लेने वाला नहीं है, सिर्फ वो वोट चाहिए सिर्फ पब्लिक का।
आपने जो काम किया है, आपके काम को जनता क्या नहीं जानती है? बेवकूफ़ है वो।
जी, क्यों प्रचार करते हैं जी? नीति जी बोलना चाह रही,
प्रचार इसलिए करते हैं क्योंकि काम नहीं करते। काम किया होता तो किसी को भी प्रचार की आवश्यकता नहीं होती।
पवन जी जी,
काम बोलता है, काम किया होता।
देखिए, मेरे मन में पीड़ा हो रही है जब आप युवाओं की बात कर रहे थे, मैं हमेशा युवाओं की बात करता हूं। हमारा देश आंकड़ों के हिसाब से सबसे ज्यादा युवा पूरे विश्व हमारे देश में है, लेकिन उनकी हालत क्या है? कभी पेपर लीक से आत्महत्या करने मजबूर हो जाते हैं, कभी बेरोजगारी से आत्महत्या करने मजबूर हो जाते हैं, कभी पानी भरने से उनकी जान चली जाती है। लेकिन देखिए, लाशों की राजनीति होती रहती है। मैं पूछना चाहता हूं, जब हम डिबेट कर रहे हैं, जयपुर के अंदर बेसमेंट में 3 बच्चों की मौत हो गई पानी में डूबने से।
तभी तो ये मेरे अभिमन्यु आपको लाए थे। मैं आपको इसलिए लाया था कि आप जाएंगे चक्रव्यूह तोड़ देंगे और वहां पर जाके बताएंगे कि यह मैंने निष्पादित किया है, दिल्ली का ये मॉडल है, अपना लीजिए जाके बंगाल में, दिल्ली का ये मॉडल है, यूपी में जाके अपना लीजिए। तभी तो मैंने चुना था। की नाम आपके? आपका नाम क्या है?
अखिलेश।
अखिलेश। हे अखिलेश्वर, चुना तो इसीलिए था, दिक्कत कहां आई?
देखिए, गुजरात में गेमिंग जोन में सैकड़ों बच्चे मारे गए, किसकी गलती थी, किसको सजा हुई आज तक? मैं मांगता हूं कि फांसी की सजा होनी चाहिए उन अधिकारियों पर जो इस तरह की नेग्लिजेंस के काम करते हैं। मैं पूछना चाहता हूं कि गोरखपुर के अंदर सैकड़ों नवजात बच्चे ऑक्सीजन की कमी से मर गए थे, उसके बाद क्या हुआ? जिस डॉक्टर ने शिकायत करी उसी को जेल के अंदर फेंक दिया गया। जब हमारा सिस्टम इस तरह से काम करेगा तो उदाहरण क्या पेश करेंगे? जब
मैं वैसे मुझे कहना नहीं चाहिए क्योंकि कहेंगे कि तुरंत उदाहरण देने लगते हैं, लेकिन उसी के 3 साल की घटना है गोरखपुर वाली, 3 साल के अंदर बाबूजी नहीं सुनने को मिला, because उन्होंने रिसर्च किया, रिसर्च करने के बाद हॉस्पिटल they have develop. देखिए, ईमानदारी के साथ बोलना चाहिए।
नोएडा सेक्टर 8 में सुबह सुबह 3 बच्चे मर गए इसी तरह से आग लगने से, तो किसकी गलती है?
मैंने गोरखपुर का उदाहरण दिया, आपने कहा गोरखपुर, मैंने गोरखपुर का उदाहरण दिया।
अरे पूरे सबकी बात कर रहा हूँ।
अगर लगातार हो रहा होता, उन्होंने कहा हाँ जी
सर इनके लिए एक लाइन बोलना चाहता हूँ, नाच ना जाने आंगन टेढ़ा, कोई भी कमी करेंगे।
वक्त नहीं, आज तो ब्लेम गेम होना ही नहीं चाहिए। ये भावना वहां आहत कहां होती है? बस एक दो जगह जो हमने बताया, नाले को लेकर 1350 मीटर दिल्ली का वो नारा, मां बेटे दोनों उसमें गिर गए, बेटा पहले गिरा, मां उसके बाद कूद गई। लड़ाई इस बात की है कि 1000 मीटर एक सरकार के पास है, 1350 में 1000 मीटर की जवाबदेही एक के पास और 350 की एक दूसरी एजेंसी के पास है। ये बात बिल्कुल वैसे ही है जैसे एक लाश जिसको कि मैंने अपने 27 साल का करियर में देखा, एक जगह पड़ी होती है, मिलती है, दुर्भाग्यपूर्ण है, दुखद है, लेकिन दो थानों में लड़ाई है कि सर तो उसका फला थाने की तरफ, तो अब पैर उसका फला थाने पे, तो एफआईआर मैं नहीं लिखूंगा वो लिखेंगे। ये है हकीकत। लेकिन मां तुम्हारा जय घोष निरंतर होता रहे, मैं रहूं या ना रहूं फर्क नहीं है, ये निरंतर जय घोष होना लगे। आपका स्वागत है और दिल से स्वागत है। आईपीएस हो गई आप, ताली बजाइए इनके लिए पहले, और अंदर आइए। माँ बाप कहाँ हैं पहले? सबसे पहले तो मम्मी आई है, पहले स्वागत होना चाहिए मम्मी का। बहन कहाँ है? बहुत बहुत, क्या कर रही हैं आप?
मैं कॉलेज जाने वाली हूँ।
कॉलेज जाने वाली हैं, तो रास्ता खोल दिया इन्होंने। आईपीएस हुई हैं, आइए, बहुत बहुत स्वागत है। ये शो दरअसल कोई एक सीमा का नहीं है, आकांक्षाएं और उसके साथ क्या एक विजन लेके आए। आप अधिकारी हो गई हैं, पहले तो मैं सैल्यूट करता हूं मम्मी को, पहले मम्मी को, पापा को और फिर आपको करता हूं। बहुत बहुत बधाई। यूपीएससी में वो भी आईपीएस, हम समझते हैं क्या अंदर तक। पहले तो माँ जी को बहुत बहुत स्वागत। आपने दोनों बिटिया, उसको भी वो रास्ता खोला, हाँ जी, छोटा बेटा, वो सब रास्ते खोल दिए इन्होंने। तो क्या है जीवन में, क्या सोचा है, कैसा अधिकारी, कैसा अधिकारी, वो सपना, क्योंकि ये लड़ाई अधिकारियों के ही बीच की हो रही है और ये हम सारे जनता बीच। हाँ जी,
सब मैंने कहा बेटे को ध्यान रखना।
हाँ, हम मलाई खाते रहेंगे बेटा, तुम ध्यान रखना। हम बेटा, नहीं नहीं, मैं आपको नहीं कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं अपने लिए कह रहा हूं बेटा, हम तो मलाई खाते रहेंगे, ऐसे ही कूड़ा जमीन पे फेंकते रहेंगे, लेकिन बेटा तुम ध्यान रखना, तुम ईमानदार बने रहना। ये बात बिल्कुल वैसा ही, ये बात बिल्कुल ये बात बिल्कुल वैसे ही जैसे भगत सिंह मेरे घर में नहीं तुम्हारे घर में पैदा होना चाहिए, लेकिन सौभाग्य है जिस घर में भगत सिंह पैदा उसकी पीढ़ियां तर जाती हैं, लेकिन ये समझ में नहीं आता है। जी, कैसे अधिकारी बनना है?
जी, अधिकारी अच्छा ही बनना है। पूरी मेहनत से काम करना है मुझे, बिल्कुल है। जितने भी सिलेक्शंस हुए हैं यूपीएससी में 1100 बच्चे सिलेक्ट हुए हैं इस साल। हर साल होते हैं, वो यही सोच लेके आते हैं, यही सोच लेके पढ़ाई करते हैं कि ईमानदार अफसर बनना है और ख़ास करके आईपीएस पुलिस में ख़ास करके जितनी ईमानदारी से काम कर सकते हैं उतनी ईमानदारी से करें।
आप पुलिस सेवा में गई हैं, भारतीय पुलिस सेवा में आईपीएस बनेंगी, यहां पे आपके एक लाट लगेगी, वो हम लोग देखते हैं, गौरव अच्छा लगता है, आपके ऊपर बहुत अच्छी लगेगी वर्दी। और ये सब अधिकारियों और तमाम सारी, ये तो सवाल वो पूछ लिया आपसे जिसने बोर्ड में पूछना था। अब मैं क्या पूछूंगा, क्या पिद्दी क्या पिद्दी का शोरबा मैं पूछूं आपसे, लेकिन मैं बस सिर्फ इतना जानना चाहता हूं, जब कोई संकट आएगा इस तरह का, आप किस तरफ दिखाई देंगी?
जी, मेरी पूरी कोशिश होगी कि जो मेरे पास मदद लेने मेरी आएगा और मेरा जो जुरिस्डिक्शन होगा वहाँ पे मैं पूरा अपना काम करूँगी, पूरी मेहनत करूँगी, वहाँ पे कोई कमी नहीं छोड़ूंगी मैं अपनी तरफ।
आपको बहुत बहुत, आज आप मम्मी के साथ बैठने की हकदार हैं, वहां जाइए, वैसे भी रोती, आप वहां बैठिए, आपका स्वागत है, बहुत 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 स्वागत है। पर्यावरणविद बोल रहे थे, बीच में टोक दिया था, then I come to you. जी,
बिल्कुल, देखिए पर्यावरणविदों का यही कहना है कि जो हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर है, इंफ्रास्ट्रक्चर में आपका नाली, नहरें, बुनियादी ढांचा है, तालाब हैं, हमारी जो लेक्स हैं उनको बचाना है।
जो बुनियादी ढांचा है हमारा, हाँ हाँ
अदरवाइज हम जैसे मुंबई में हर बार बारिश में तमाम डेथ होती हैं, कोई मैनहोल में गिर जाता है, नाले साफ नहीं है, गाद उनका नहीं हटा गया, डीसिल्टिंग नहीं किया गया, अदरवाइज हर साल ऐसी मौतें होती रहेंगी।
हाँ,
हमें समझना होगा क्लाइमेट चेंज की प्रॉब्लम हमारे सर पर खड़ी है, वो हमारे सामने है, अनियंत्रित बरसात ज़्यादा होगी, ऐसे में हमें अपना इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर करना होगा।
अनियंत्रित बरसात, सूखा, पानी की किल्लत, अत्यधिक पानी, ऐसा आने वाले समय में होगा, ज्यादा होगा। और ऋतु, 6 ऋतुएं हैं, ये देश बड़ा भाग्यशाली है, ऋतुओं को जानता है, समझता है, गंध महसूस कर लेता है। ये धरती पे जब पहली बूंद गिरती है उसकी सुगंध मकरंद पहचानता है। लेकिन ऋतुओं का परिवर्तन होने वाला है, ऋतुओं का परिवर्तन हो चुका है, फसलें बदल चुकी हैं, बदले हुए पर्यावरण में फसलें लगाई जाएंगी, लग रही हैं। समझिए हुजूर आली, जहां आप खड़े हैं, जहां आप पहुंच गए हैं, बहुत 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 खतरा है, समझना पड़ेगा। बीजेपी, आम आदमी party ji, and then the Congress.
देखिए, मेरा सभी आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता और नेताओं से सिर्फ इतना सा आग्रह है, स्थिति बड़ी संवेदनशील है, किसी ने अपना बेटा खोया है, किसी ने अपने बच्चे खोए हैं। आपसे आग्रह है जो आपके काम हैं उनको जिम्मेदारी से करें। अगर जल सिंचाई विभाग का काम डीसिल्टिंग करना है, अगर पीडब्ल्यूडी का काम डीसिल्टिंग करना है, अगर पानी वाले विभाग का काम डीसिल्टिंग करना है, तो मुझे लगता है जब डिपार्टमेंट अगर डीसिल्टिंग नहीं कर पाए हैं तो उन जिनके घर के लोग आहत हुए हैं उनको कंपनसेशन देने में भी इनका कॉन्ट्रीब्यूशन इक्वली होना चाहिए, क्योंकि इनका बजट अलग अलग है। तो उनके लिए कोई छोटी सी अमाउंट घोषित करके ना उनका मन ना दुखाएं या हमें भी छोटा महसूस ना कराएं। आपके पास बजट की कोई समस्या नहीं है। जिसने अपने परिवार का कोई खोया है उनके लिए कम से कम एक सम्मानजनक कंपनसेशन और आपसे एक्सपेक्टेशन रखते हैं। समय बदल रहा है, मौसम बदल रहा है, बारिश ज़्यादा है। आप जब कहेंगे सर्वदलीय बैठक के लिए भाजपा के नेता तैयार रहेंगे। एलजी के घर धरना देने मत जाइए, मीटिंग करने, चाय पे उनसे डिस्कशन करने चाहिए।
और मैं आप सबको आमंत्रित करता हूं, ये लोग करेंगे बैठक, हम सारे लोग भी अपनी अपनी तरह से, सारे लोग हैं, बड़े जानकार लोग हैं यहाँ पे, ऋतुओं को जानते हैं, पर्यावरण को समझते हैं, संरक्षण भी समझते हैं, हालांकि बहुत एक्सपर्ट चाहिए, लेकिन हम लोग अपनी अपनी तरह से बातचीत करेंगे। मैं आता हूं कांग्रेस जी, कैसे बदलते समय परिस्थितियों में
देखिए, ऐसा है कि 9 साल से सरकार इनकी चल रही है, आम आदमी पार्टी की सरकार चल रही है।
आम आदमी पार्टी की?
मेरा बस इतना मानना है कि देश भर से जब लोग दिल्ली आते हैं, एक सपना लेके आते हैं, जैसे ये बिटिया आई होगी, सपना लेके आते हैं कि देश की राजधानी भी जा रहे हैं। देश की राजधानी देश का मस्तिष्क है, स्वाभिमान है। जो कहीं हादसा कहीं होता है बिल्कुल दुर्भाग्यपूर्ण होता है, मगर दिल्ली में ये उम्मीद दिल्ली वाले नहीं करते।